हेलो दोस्तों, आपका स्वागत है हमारे चैनल Educational kranti पर। हम चलते हैं आज के current affairs की ओर। आज तीन मई है और तीन मई के current affairs की ओर चलते हैं। इससे पहले कल का current affairs रिवाइंड कर लेते हैं। और हाँ, आपको बता दें, आज के current affairs में हम आपको बताएंगे महाराष्ट्र के बारे में कुछ रोचक तथ्यों के बारे में। हाल ही में दुनिया का सबसे ज़्यादा देखा जाने वाला कार्यक्रम बना रामायण। फीफा ने बी विल विन अभियान शुरू किया और इसमें किस भारतीयों को चुना है? इसमें ब्रांड एम्बेसडर बनाया है भाई बाईचुंग भूटिया जी को, जो कि भारतीय फुटबॉलर हैं, पूर्व पूर्व में भारतीय फुटबॉलर कप्तान भी रहे हैं। अंतर्राष्ट्रीय श्रम दिवस यह कब मनाया गया? यह मनाया गया एक मई को। मणिपुर के किस डॉक्टर को जापान द्वारा ऑर्डर ऑफ राइजिंग सन से सम्मानित किया गया? यह किया गया थंगजाम धवाली सिंह जी। हाल ही में हेमा भारली, हेमा भारली जी का निधन हो गया। यह कौन थी? यह एक स्वतंत्रता सेनानी थी, स्वतंत्रता सेनानी। गूगल पे इंडिया की नई सलाहकार किसे बनाया गया? यह बनाया गया शिखा शर्मा जी को। सऊदी अरब की अध्यक्षता वाली असाधारण virtual G twenty digital economic मंत्री की बैठक में किस भारतीय मंत्री ने भाग लिया? यह लिया कानून मंत्री रविशंकर प्रसाद जी ने। मनरेगा के तहत सबसे ज़्यादा रोजगार देने वाला राज्य बना छत्तीसगढ़। छत्तीसगढ़ के बारे में आपको रोचक जानकारी चाहिए तो आप कल का वीडियो जरूर देखिएगा, इसमें बहुत कुछ बताया गया है। मणिपुर के किस खाद्य पदार्थ को हाल ही में जीआई टैग मिला है? और यह मिला है काले चावल को। और भी कुछ चीज़ों को जीआई टैग दिए गए थे, इनके बारे में भी आपको जानना है तो कल का वीडियो जरूर देख लीजिएगा। कल का जवाब दिया हमें आर्या जी ने, इन्हें बहुत बहुत बधाई और हमारे साथ नियमित बने रहें। विजय मिश्रा कौन थे जिनका हाल ही में निधन हो गया? और यह एक लेखक और नाटककार थे। अब चलते हैं आज के current affairs की ओर। Fed, Fed Cup hot award के लिए किस भारतीय को नामांकित किया है? नामांकित किया है और यह किया गया है भारतीय टेनिस खिलाड़ी सानिया मिर्जा जी को। इन्होंने हाल ही में चार साल बाद वापसी की थी, फेड कप खेला था और इसमें यह इन्हें नामांकित किया गया है और नामांकित होने वाले यह पहली भारतीय बन गई हैं। मुंबई से आती हैं सानिया मिर्जा जी और दो हज़ार तीन से तेरह तक यह लगातार खेली और यह इनके यह पत्नी है शोएब मलिक जी की, जो कि पाकिस्तानी क्रिकेटर हैं। इनका विवाह दो हज़ार दस में हुआ था। एस अगेंस्ट ऑड्स इस नाम की पुस्तक है जो कि मराठी में लिखी गई है और यह लिखी गई है सानिया मिर्जा के ऊपर। इस पुस्तक में जो है आधिकारिक जीवनी और भारत और दुनिया में शीर्ष महिला टेनिस खिलाड़ियों के बनने की यात्रा का वर्णन किया गया है। अब चलते हैं आगे। आप फोटो में देख सकते हैं सानिया मिर्जा जी को। World tuna day, world tuna day, tuna जो है एक मछली का नाम है। इस, इस दिवस को मनाया गया दो मई को, दो मई को मनाया गया और इस मछली की जो है जागरूक, इस मछली के प्रति जागरूकता के लिए इसे मनाया जाता है। यूएन द्वारा इसे पहली, पहली बार दो हज़ार सत्रह में मनाया गया था। अंतर्राष्ट्रीय श्रम दिवस मनाया गया एक मई को। और श्रम दिवस, श्रम लोगों के बारे में कुछ लाइन है आपके लिए बता दूं।
वो सो जाते हैं फुटपाथ पर अखबार बिछाकर, मजदूर कभी नींद की गोली नहीं खाते। आपको यदि अच्छा लगा हो तो आप हमारे वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिएगा। चलिए आगे चलते हैं। एक मई को मनाया गया गुजरात दिवस, जो कि 1960 में इन दोनों राज्यों को अलग अलग किया गया, तो गुजरात दिवस और महाराष्ट्र दिवस दोनों मनाए गए। आयुष्मान भारत दिवस यह मनाया गया तीस अप्रैल को। तीस अप्रैल को ही मनाया गया जय international jazz day, international jazz day. ये मछली को आप देख सकते हैं, यही है टूना मछली, जिसे खाने में मांसाहार के रूप में उपयोग किया जाता है। पुणे के defence institute of advance technology द्वारा किस नाम से एक माइक्रो स्टेबलाइजर, स्टेबलाइजर को बनाया गया है? यह बनाया गया है अतुल्य नाम का स्टेबलाइजर बनाया गया है। इसके बारे में जानें, हीटिंग टेक्निक द्वारा कोविड नाइन्टीन के वायरस को नष्ट करने के लिए इसे बनाया गया है। इसमें कुछ तापमान नियत किया गया है, उस तापमान से जो है आपके हाथ सैनिटाइज वगैरह हो जाते हैं। वायरस को ख़त्म करने के लिए इलेक्ट्रोस्टैटिक कीटाणु शोधक machine C S I R C S I O Chandigarh द्वारा बनाई गई थी हाल ही में। आगे चलते हैं, ये फोटो में देख सकते हैं, यही है मशीन जो कि अतुल्य नाम की बनाई गई है। American Academy of Arts Sciences की मानद सदस्यता कि, किस भारतीय को चुना गया? और यह चुना गया है शोभना नरसिम्हन जी को। शोभना नरसिम्हन जी को चुना गया है। तो इनके बारे में यदि मैं आपको बताऊं तो यह वर्तमान में Jawaharlal Nehru advance research scientific research की प्रोफेसर हैं और इन्होंने जो नैनो मटेरियल्स होते हैं इन पर काम किया है, इसी के लिए इन्हें ये सम्मान दिया गया है। अच्छा, इस सम्मान की बहुत बड़ी बात है। इस सम्मान के बारे में यदि आपको बताऊं तो America Academy of Arts and Sciences की जो मानद सदस्यता है, यह सम्मान विद्वानों और नेताओं को दिया जाता है जो विज्ञान या मानविकी में उत्कृष्ट कार्य करते हैं। यह पूर्व में आपके प्रतिष्ठित वैज्ञानिक डार्विन, अल्बर्ट आइंस्टीन और दक्षिण अफ्रीका के राष्ट्रपति नेल्सन मंडेला जी को भी दिया गया था। तो इसकी आप महत्ता समझ सकते हैं कि यह कितना इम्पोर्टेंट है। सी एस I R केंद्रीय सड़क अनुसंधान संस्थान सी आर आर आई ने किस नाम से मोबाइल ऐप लॉन्च किया है? और इन्होंने लॉन्च किया है किसान सभा। किसान सभा नाम से एक मोबाइल ऐप लॉन्च किया है। इसके बारे में यदि बताएं तो यह ऐप जो है परिवहन के माध्यम से किसानों को जोड़ने के लिए बनाया गया है और उचित मूल्य पर अनाज उपलब्ध कराया जा सके, इस यह भी इसी ऐप के द्वारा कोशिश की जाएगी। केंद्रीय किसान कल्याण मंत्री हैं नरेंद्र सिंह तोमर जी और ड्रोन के माध्यम से गांव की मैपिंग के लिए एक ऐप लॉन्च किया गया था। कौन सा ऐप था? यह था स्वामित्व ऐप। स्वामित्व ऐप।
और भी कुछ ऐप लॉन्च किए गए, उनके बारे में यदि आपको बताऊं तो ई कार्यालय ऐप, जो कि पेपरलेस काम के लिए सी सी I S F द्वारा लॉन्च किया गया। जैसे कि आप जानते हैं, फाइल एक जगह से दूसरी जगह जाएगी तो हो सकता है कोरोना का संक्रमण फैले, इसको ना फैले और साथ में जो कोरोना में कोई बाहर निकल निकल नहीं सकता है, लेकिन नेट द्वारा आप पीडीएफ को एक जगह से दूसरी जगह पर पहुंचा सकते हैं। तो इस तरह ई ई कार्यालय ऐप लॉन्च किया गया है। झारखंड बाजार ऐप लॉन्च किया है झारखंड सरकार द्वारा, जिसके अंतर्गत आप घर पर होम डिलीवरी की जा रही है। संपर्क बैठक ऐप यह हरियाणा सरकार द्वारा शुरू किया गया और यह शिक्षा के क्षेत्र में लॉन्च किया गया है। कोविड फार्मा ऐप यह आंध्र प्रदेश द्वारा लॉन्च किया गया है। इसमें जो दवाइयाँ मेडिकल से खरीदी जा रही हैं उन पर नज़र रखी जा रही है। कोविड सेफ ऐप यह कोरोना वायरस के लिए ही लॉन्च किया है और ऑस्ट्रेलिया ने किया है। आगे चलते हैं। Professor B V Lal, professor B V Lal rediscover नाम की जो बुक है, ई बुक है, यह किसने किसके द्वारा लॉन्च की गई? यह लॉन्च की गई प्रहलाद सिंह पटेल, प्रहलाद सिंह पटेल केंद्रीय संस्कृत मंत्री प्रहलाद सिंह पटेल जी। और यह एक महान पुरातत्वविद थे। कौन? बी बी लाल जी। इनकी शताब्दी वर्ष पर, वर्षगांठ पर इस बुक को लॉन्च किया गया है। और प्रहलाद सिंह जी के बारे में बताऊं तो यह नरसिंहपुर लोकसभा सीट से आते हैं, जो कि एमपी में है, और यहीं से यह सांसद हैं और बीजेपी से आते हैं। आगे चलते हैं, आप फोटो में देख सकते हैं प्रहलाद सिंह जी को। महात्मा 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 ज्योति फूले जन आरोग्य योजना के तहत मुफ्त स्वास्थ्य बीमा किस राज्य द्वारा दिया जा रहा है? और यह दिया जा रहा है महाराष्ट्र सरकार द्वारा। महाराष्ट्र सरकार द्वारा दिया जा रहा है। तो इसके बारे में यदि आपको बताऊं, इसमें सभी लोगों को मुफ्त बीमा देने वाला यह पहला राज्य बन गया है। अभी तक जो योजना आई है उनमें सभी लोगों को कवर नहीं किया जाता है, लेकिन इस योजना में सभी लोगों को कवर किया गया है राज्य के। और अब राज्य के सीएम हैं उद्धव ठाकरे जी और राज्यपाल हैं भगत सिंह कोश्यारी जी। अब आपको महाराष्ट्र की सैर पर लिए चलते हैं। पहले आप जानें कि महाराष्ट्र है कहाँ। महाराष्ट्र की जो है भारत के पश्चिमी में स्थित एक राज्य है, जो कि आबादी के हिसाब से भारत का दूसरा बड़ा राज्य और क्षेत्रफल के हिसाब से तीसरा बड़ा राज्य है। महाराष्ट्र में प्रमुख नदी गोदावरी, भीम और कृष्णा बहती है। और यहाँ कालसूबाई पहाड़ी है, जो कि यहाँ की सबसे ऊंची पहाड़ी है, जिसकी ऊंचाई है सोलह सौ छियालीस। अब इसमें आप फोटो में आपको बताऊं मैप में कि महाराष्ट्र किस जगह है। ये जो आपको दिख रहा होगा ये ही है महाराष्ट्र, और ऊपर से यह गुजरात से लगता है और और इधर से एमपी से लगता है, इधर से छत्तीसगढ़ से लगता है और यह आपसे कर्नाटक से लगता है और इधर से यह तेलंगाना से लगता है। उम्मीद है आप समझ गए होंगे। और तथ्यों को जान लेते हैं। 1960 में, जैसा कि हमने अभी पढ़ा, 1960 में एक अधिनियम लाया गया जिसमें 1960 के तहत बॉम्बे स्टेट से गुजरात और महाराष्ट्र पृथक पृथक कर दिए गए, अलग अलग कर दिया गया था और जब से महाराष्ट्र अपना आया। अब महाराष्ट्र जो है सबसे अमीर राज्य है, इसलिए यहाँ की जीडीपी भारत की सबसे अधिक है। और महाराष्ट्र के जो लोक नृत्य है लावनी, तमाशा, गफा और मोहनी, आप फोटो में देख सकते हैं ये लावनी करती हुई महिलाएं और ये तमाशा। आगे चलते हैं। दुनिया में सबसे बड़े प्याज का बाजार महाराष्ट्र के नासिक में है और यह साल दुनिया के तकरीबन आधे प्याज का उत्पादन अकेला करता है। बहुत बड़ी बात है। और महाराष्ट्र राज्य का एक सोलापुर, यह एक इंटरेस्टिंग पॉइंट है, इसको जानिएगा। महाराष्ट्र राज्य के सोलापुर ज़िले में क्षेत्रपाल गांव की, जहां पर आप हर गांव में सांप को घूमते हुए देखेंगे और ऐसा बताया जाता है कि आज तक वहां के किसी भी व्यक्ति को सांपों द्वारा काटा नहीं गया है। अब आगे चलते हैं। उम्मीद है आपको हमारे द्वारा बताई गई जानकारियाँ पसंद आ रही होंगी। यदि पसंद आ रही हैं तो आप हमारे चैनल को लाइक ज़रूर करें। आर्थिक मामलों के सचिव यह किसे बनाया गया? और यह बनाया गया तरुण बजाज जी को। तरुण बजाज जी को बनाया गया तो किसी को किसी की जगह लेंगे ये। यह जो है तरुण बजाज जी पूर्व में पीएम कार्यालय के अतिरिक्त सचिव थे और अतनु चक्रवर्ती जी की जगह लेंगे जो कि सेवानिवृत्त हो रहे हैं। हाल ही में और भी कुछ सचिव बनाए गए। महिला बाल विकास के सचिव बनाए गए, किसको बनाया गया? अजय तिर्की जी को बनाया गया जो कि रविंद्र पवार जी की जगह आ रहे हैं, जो कि सेवानिवृत्त हो रहे हैं अर्थात रिटायर हो रहे हैं। परिवहन राज्य मार्ग सचिव बनाए गए, किसे बनाया गया? गिरिधर अरमाने, गिरिधर अरमाने जी को। किसकी जगह? राजीव रंजन जी की जगह। एमएसएमई अर्थात जो छोटे और लघु उद्योग होते हैं उनके सचिव बनाए गए अरविंद कुमार जी, अरविंद कुमार शर्मा जी को। और यह जो है जगह जगह लेंगे, यह जो है पूर्व में पीएमओ के अतिरिक्त सचिव थे। आगे चलते हैं। आप फोटो में देख सकते हैं तरुण बजाज जी को। एक फैक्ट है, इसको भी जान लीजिए। कश्मीरी केसर को जो है जीआई टैग मिला है हाल ही में और कश्मीरी केसर दुनिया का एकमात्र केसर है जो कि 1600 मीटर की ऊंचाई पर उगाया जाता है। कश्मीरी केसर एक विश्व का प्रसिद्ध मसाला है और पुलवामा, किश्तवाड़, बड़गाम, श्रीनगर क्षेत्र में पाया जाता है जो कि जम्मू कश्मीर में आते हैं। आज करंट अफेयर यहीं खत्म हुआ। आप हमारे क्वेश्चन की ओर चलते हैं, नए सेगमेंट की ओर। आज का प्रश्न, केंद्रीय संस्कृति मंत्री प्रहलाद सिंह पटेल किस लोकसभा सीट से सांसद हैं वर्तमान में? उम्मीद है आप हमारा जवाब कमेंट जरूर करेंगे और जो भी कमेंट करेगा उसका नाम अगले वीडियो में ज़रूर लिया जाएगा, जो भी पहले कमेंट करेगा। बाकी हमारे चैनल को शेयर ज़रूर करें, सब्सक्राइब ज़रूर करें और लाइक करना ना भूलें।